दोस्तों अक्सर जो ही आप ट्रेन की होर्ण की आवाज सुनते हो तो आपके दिमाग में कही तर के क्यूशन चनने लगते हैं और उन क्यूशनों को जाना भी आपके बहुत जरूरी है ट्रेन में 113 के होर्ण होते हैं और भारते रेल्वे में सुरुक्षय की दर्ष्टि से डीजल या इलेक्टरिक लोकोमोटिव जो बोध साइड लगे हुए रहते हैं उनमें होर्ण का बहुत अधिक महतु हैं इन होर्ण की आवाज से ही लोको में बेटा लोको पाइलेट गई प्रकार के संकेश देता है लोकोमोटिव का जो होर्ण होता है वो इतना सकती साली बनाया जाता है इसके पीछे कई कारण होते हैं लोकोमोटिव के जो होर्ण है वो अपनी दूरी शीमा के आदार पर बनाया जाता है इसमें ट्रेन की लंबाई 650 मेटर होनी चाहिए और आउ पर होना चाहिए इंजन का हार्न तक्री बन डेड़ किलोमेटर पंद्रासों मिटर दूर तक सुनाए देना चाहिए इंजन के जो होर्न है उसकी तिरूरता 120 से 125 डेशिबल होती है जो सामाने प्रस्तितियों में लगवग 2 किलोमेटर तक सुनी जा सकती है वैसे देखा जाए तो डेजल इंजन से भी ज्यादा तेज अवाज जो 140 टंड क्रेन है उसके होर्न की होती है क्योंकि उसका जो होर्न है वो समुन्दरी जहाज के होर्न जैसा होता है और उसके जो होर्न के आवाज है वो लगवग 5 किलोमेटर तक सुनाई देती है उसका भी एक रीजन है कि समुन्दर में जो लहरों की जो सोर है वो तेज होती है अत्य होर्न की आवाज लहरों की सोर स के देज रखी जाती हैं कई बार आपके दिमाग में यह क्रोशन भी उड़्ता है कि क्याूर्ड की काणोंपर इसाइश्थन पर पता है तो दोस्तों इंजन काेels और वह दो मुहँदा होता है। सामाने ते ड्राइवर वो हॉरन बजाता है, जिसका मह उससे दूर हो, इसके लिए ड्राइवर केबिल में सोटुड साइट, एम लोंगोर साइट के स्वीच लगे रहते हैं, वो ड्राइवर अपनी सुधा के अनसार इन स्वीचों का इस्तिमाल करता है, इन तमाम वजों की ब रहेगा कि डीजल लोकों और इलेक्ट्रिक लोकों में सब सब 30 ओरत के वाज किसकी रहती है और क्यों रहती है यह सब डीजन में अगले नहीं वीडियो में लेकर आँगा तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वाय गुडबाई टेक क्या